Hey everybody, welcome back to Parcham. I am Richa Sharma and you are watching Daily CA session. आज है 10 फरवरी एंड सैटरडे और आज हमारा इस वीक का आखिरी डेली सीए सेशन होगा। कल हमारा वीकली रिवीजन सेशन होगा और मंडे को हम फिर कंटिन्यू करेंगे। संडे और मंडे दोनों दिन के Current Affairs कवर करके फिर पूरा वीक हम आगे कंटिन्यू कर जाएंगे। वीकली सेशन जो होगा वो भी आपका कल दिन में 12 बजे आने वाला है, जिस टाइम पे डेली सीए सेशन आता है। ओके, चलिए अगर हम विक्रम संवत हिंदू कैलेंडर के हिसाब से देखेंगे तो माघ महीना चल रहा है। पिछला महीना पौष था, ये महीना माघ है। शुक्ल पक्ष हो चुका है चालू, यानी अब जो चांद है वो धीरे धीरे बढ़ेगा, साइज में इंक्रीज होगा। और प्रतिपदा है जिसे प्रथमा भी बोलते हैं, एंड, uh, कल अमावस थी, आज प्रथमा या प्रतिपदा है। ठीक है जी, चलिए कल का जो सेशन था उसमें जाते जाते आपसे Question of the Day किया गया था, उसका आंसर डिस्कस कर लेते हैं और फिर आगे बढ़ेंगे। So I had asked you recently who received golden visa from UAE government. UAE government golden visa देती है कुछ सिलेक्ट लोगों को, कुछ इंपॉर्टेंट uh, हस्तियों को या फिर कुछ इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर्स को। तो रिसेंटली इंडिया से एक व्यक्ति को गोल्डन वीजा दिया गया और किस व्यक्ति को दिया गया वो पूछा गया था आपसे, and the right answer will be Anand Kumar, super 30 के founder Anand Kumar. Everybody answered it right. हाँ, अब ये क्या है, ये I have randomly picked one comment जिसमें कि जो भी थ्रू आउट द वीडियो मैंने आपसे बीच बीच में क्वेश्चंस और किए थे वाइल डिस्कसिंग द टॉपिक्स, उनका एक पूरा जिस्ट है। सो, जिन बच्चों ने आंसर नहीं किया, जिनको नहीं आते, उनके लिए एक फटाफट से रिविजन हो जाएगा, बाकियों के लिए एक चेक हो जाएगा। So I had asked you justice Ranjana Desai, जिन्होंने यूसीसी जो कमेटी है उत्तराखंड का यूसीसी कोड लाने के लिए, यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने के लिए कमेटी बनाई गई थी 5 मेंबर्स की, उसको हेड किया था रंजना देसाई जी ने। तो आपसे मैंने ये पूछा था कि रंजना देसाई जी का जम्मू एंड कश्मीर से कुछ लेना देना था, तो क्या था? तो yes, she had headed the delimitation commission on Jammu and Kashmir, जब डीलिमिटेशन की एक्सरसाइज पूरी हो रही थी। फिर मैंने आपसे पूछा था कि फीफा वर्ल्ड कप क्वालिफायर जो इंडिया के अंदर हैदराबाद होस्ट करेगा एक मैच, उसमें इंडिया का मैच किससे होना है? सो कुवैत से होना है। Okay, then I had asked you NISAR project, जो कि एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है, नासा और इसरो मिलकर के लॉन्च करेंगे, वो कब लॉन्च होना डिसाइडेड है या फिर स्पेकुलेटेड है। सो, इसकी टेंटेटिव डेट थर्टीएथ ऑफ मार्च 2024 रखी गई है। Then I had asked you कि इंडिया ने एक डील साइन की है यूएस के साथ, यूएवीज जो uh, होते हैं, ड्रोन्स जो होते हैं, उनको अक्वायर करने के लिए, तो उन ड्रोन्स का नाम क्या है, है ना? 31 ड्रोन्स हम अक्वायर करेंगे। सो MQ-9B UAVs हैं जिनको हम यूएस से अक्वायर करने वाले हैं। एंड फाइनली ये तो आपने आंसर कर ही दिया था because this was question of the day. तो ये कल का पूरा डिस्कशन हो गया, जिन बच्चों ने मिस आउट किया है या आंसर किया है, रिविजन लर्निंग सब यहाँ से हो सकती है।
चलिए आज की सबसे बड़ी खबर, तीन और भारत रत्न अनाउंस हो चुके हैं और ये तीनों ही पॉस्थ्यूमस कैटेगरी के अंदर अनाउंस हुए हैं। कौन तीन लोग हैं जिनको भारत रत्न और दिया जाएगा? और 2024 में टोटल पांच भारत रत्न अनाउंस हो गए, जबकि मैम आपने तो बताया था एक साल में तीन ही हो सकते हैं। तो क्या है ये झोल, what is this thing all about, इसका डिस्कशन सबसे पहले आज हम करने वाले हैं। तो कौन तीन लोग हैं जिनके लिए अनाउंसमेंट आया है भारत रत्न का 2024 में, वो पहले देख लेते हैं। और उससे भी पहले आप जल्दी से लिखिए वो दो व्यक्ति कौन हैं, टू अदर पीपल जिनको 2024 में भारत रत्न कॉन्फर करने का अनाउंसमेंट आ चुका है। पहले दो व्यक्ति 2024 में जिनके लिए भारत रत्न अनाउंसमेंट आ चुका है वो बताइए, तीन मैं आपको बता देती हूँ। देखिए थोड़ा आप बताओ, थोड़ा मैं बता रही हूँ। सो भारत रत्न मिलने जा रहा है पीवी नरसिम्हा राव जी को, एम एस स्वामीनाथन जी को और चरण सिंह जी को। पीवी नरसिम्हा राव जो कि हमारे नाइन्थ प्राइम मिनिस्टर के तौर पे रह चुके हैं, चरण सिंह जो कि हमारे फिफ्थ प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, और एम एम एस स्वामीनाथन जी जो कि ग्रीन रेवोल्यूशन के जनक या फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कहे जाते हैं। तीनों को पॉस्थ्यूमस कैटेगरी यानी कि मरणोपरांत ये भारत रत्न दिया जाएगा। मेकिंग 2024 में total number of Bharat Ratna conferred people to be five, पांच लोगों को टोटल ये दिया जाएगा। हाँ हाँ बिल्कुल डिस्कशन करेंगे पांच कैसे। सो यूनियन गवर्नमेंट ने 9 फरवरी 2024 को अनाउंस किया है पॉस्थुमस कैटेगरी में Bharat Ratna former prime minister Chaudhary Charan Singh और PV Narasimha Rao and agriculture scientist M S Swaminathan. तो अब एक एक व्यक्ति के बारे में आपको सारी बायोग्राफी पता होनी चाहिए। जिसको भी भारत रत्न मिला है ना, उनके जीवनी आपके टिप्स पे होनी चाहिए, एग्जामिनर पूछ लेगा। भारत रत्न से रिलेटेड स्टैटिक पॉइंट्स आपके टिप्स पे होने चाहिए, एग्जामिनर पूछ लेगा, ऑलरेडी भी पूछे हैं। सो, ये सब हम कवर करने वाले हैं, पर उससे पहले मैं जल्दी से जानकारी दे दूं अबाउट दी PDF. आज का बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है, राइट? तो इसका PDF तो चाहिएगा आपको, कहाँ मिलेगा? PARCHAM Classes के टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो के टाइटल पे क्लिक करो, नीचे एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, मोर पे क्लिक करो, सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट के, टेलीग्राम के, इंस्टाग्राम के, वेबसाइट के, ऐप के, एवरीथिंग। सो वहाँ से आप ले सकते हो। इंग्लिश का अलग आता है, हिंदी का अलग। इंग्लिश का आपको मिल गया होगा अभी तक, और हिंदी वाला तीन से चार बजे तक सेम प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगा। PARCHam Classes की ऐप के ऊपर भी फ्री मटेरियल सेक्शन में ये अवेलेबल करवाए जाते हैं। वीकली या मंथली मैगजीन चाहिए तो यहाँ नहीं मिलेगी, उसके लिए Parcham classes dot in website है, वहाँ जाना होगा, वहाँ से आप ले सकते हो। इंग्लिश और हिंदी दोनों की अवेलेबल हो गई है, टेंथ है ना, सो आ, हिंदी वाली आज आपको अवेलेबल हो जाएगी। जिन बच्चों के पास में PDF BANK सीए सब्सक्रिप्शन है, आपको सब कुछ मिल जाएगा। सीए से related every PDF will be here, जो भी हम पढ़ते हैं, और PDF BANK में बाकी सारे सब्जेक्ट्स के भी हैं। मंथली मैगजीन अगर अभी तक चेकआउट नहीं की है जनवरी मंथ की, तो चेकआउट कर लीजिएगा, Parcham classes dot in पे अवेलेबल है। ज़्यादा जानकारी के लिए प्लीज़ संपर्क करें ऑन हेल्पलाइन नंबर्स या ईमेल एड्रेस या ऐप चैट करिए। आपकी अगर कोई प्रॉब्लम होती है PDF रिलेटेड तो यहाँ वीडियो के कमेंट में लिखने से जल्दी सोल्यूशन नहीं मिलेगा, बेटर है इन एरियाज पे कॉन्टैक्ट किया कीजिए, टीम यहाँ पे बहुत एक्टिव होती है। ठीक है, चलिए।
लौट आते हैं, लौट आते हैं किन पे? तीन भारत रत्न नए अवार्डीज जो हैं 2024 के, उनके ऊपर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एम एस स्वामीनाथन जी की, जिनको ग्रीन रेवोल्यूशन का जनक या father of green revolution in India कहा जाता है। ये एक पोस्टर आपको काफ़ी कुछ इनके बारे में बता देगा, बाकी बाद में भी हम देखेंगे। So he was a very renowned scientist, जो कि सेवेंथ ऑफ अगस्त 1925 को इनका जन्म हुआ था और काफ़ी सारे अवार्ड्स, नोटेबल अवार्ड्स इनको मिले हैं। हम फूड ग्रेन्स में सेल्फ सफिशिएंट, आत्मनिर्भर इनकी वजह से हुए हैं, बिकॉज उन्होंने काफ़ी रिसर्च की इस फील्ड के अंदर और हाई यील्डिंग वैरायटीज़ की क्रॉप्स इन्होंने लेकर के आए और उगाने के लिए आ, लोगों के पास ऑप्शन रहे और उसकी वजह से फूड के क्षेत्र के अंदर यानी क्रॉप्स में, ग्रेन्स में रेवोल्यूशन इंडिया लेकर के आया। काफ़ी सारे नोटेबल अवार्ड्स इनको मिले। रेमन मैग्सेसे अवार्ड 1971 में मिला, Albert Einstein world award of science मिला, पद्म विभूषण ऑलरेडी मिल चुका है इनको 1989 में। पहला world food prize M S Swaminathan ji को मिला था 1987 में। और भी काफ़ी सारी बातें हैं, एक एक करके देखते हैं। सो एम एस स्वामीनाथन जी हरित क्रांति के जनक या ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर माने जाते हैं इंडिया में। Also United Nations Environment Programme इनको फादर ऑफ इकोनॉमिक इकोलॉजी भी कहता है। इकोनॉमिक इकोलॉजी के फादर भी इन्हीं को कहा जाता है। कहाँ हुआ भाई इनका बर्थ? अगस्त 7 1925 में कुंभकोणम मद्रास प्रेसिडेंसी में हुआ, जो कि अब तमिलनाडु के अंडर में आती है। और इनकी जो डेथ एनिवर्सरी है वो 28 सितंबर को आती है। 28 सितंबर 2023 में पिछले साल ही इनका निधन हुआ है और तब हमने इनको न्यूज़ में पढ़ा था ढंग से। चेन्नई के अंदर इनका देहांत हुआ। Like I was telling you, high yielding variety paddy की, पैडी मतलब चावल, और उसकी हाई यील्डिंग वेराइटीज़ पे इन्होंने काफ़ी सारी रिसर्च की, जिसके चलते ग्रीन रेवोल्यूशन आ पाया इंडिया में। फिर ऑफ कोर्स जो गेहूं है उसके एरिया में भी काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन बढ़ा और इंडिया फूड ग्रेन्स में सेल्फ सफिशिएंट बन गया by which year? 1971। Got it. बहुत सारी एमिनेंट पोजीशंस इन्होंने अपने पूरे करियर के अंदर होल्ड की हैं, कुछ एक हम देख लेते हैं। ये डायरेक्टर जनरल रह चुके हैं Indian Council of Agricultural Research and International Rice Research Institute के director general. Then he has served as principal secretary Ministry of Agriculture, 79-80 के अंदर इन्होंने इस पोजीशन पे काम किया। प्रेसिडेंट रह चुके हैं आईयूसीएन के, International Union on Conservation of Nature and Natural Resources, 84 से 90। सो आईयूसीएन को ये एज uh, प्रेसिडेंट संभाल चुके हैं। एंड 2004 में इनको chairman of National Commission on Farmers भी अपॉइंट किया गया था। गॉट इट। तो ये कुछ एमिनेंट पोजीशंस हैं। And coming over to awards, जो कि सुपर इंपॉर्टेंट कैटेगरी है, यहाँ से कुछ भी उठा के पूछा जा सकता है, पर्टिकुलरली जो मैंने येलो में हाईलाइट किया है। रेमन मैग्सेसे अवार्ड कब मिला था एम एस स्वामीनाथन जी को? 71 में।
Albert Einstein world science award 86 में, world food prize, first world food prize 1987 के अंदर मिला। पद्मश्री मिल चुका है, भूषण मिल चुका है, विभूषण का ईयर याद रखिएगा, Padma Vibhushan in the year 1989, इसके दो साल बाद वर्ल्ड फूड प्राइज के। एंड इनको 20 most influential Asians in twenty century में टाइम मैगजीन ने इनका नाम भी शुमार किया था। तो ये सब इनके एकोलेट्स हो गए, याद रहेंगे। एम एस स्वामीनाथन जी याद रखने ही है, ऑप्शन नहीं है। सो इनको भारत रत्न, जो कि हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है इंडिया का, किसी भी नागरिक को दिया जाने वाला सबसे उत्कृष्ट अवार्ड कौन सा होता है? भारत रत्न होता है। कौन से साल में इसकी शुरुआत हुई थी? 1954 में हुई थी। तीन लोगों को 1954 में भारत रत्न दिया गया था। जल्दी से नाम लिखो, पढ़ चुके हैं पहले भी, क्योंकि दो भारत रत्न पहले भी हमने डिस्कस किए थे। कौन कौन से थे अब मैं बता देती हूँ, आपने क्योंकि लिख दिया होगा अभी तक। एक थे कर्पूरी ठाकुर जी, बिल्कुल, और दूसरे एल के आडवाणी जी, राइट। और अब ये तीन और आ गए हैं। Then coming over to PV Narasimha Rao, who has served India as the ninth Prime Minister. तो पीवी नरसिम्हा राव, जिनका पूरा नाम पमुला पार्थी वेंकटा नरसिम्हा राव, जिनको पॉपुलरली हम पीवी नरसिम्हा राव बोलते हैं, प्रोमिनेंट इंडियन लॉयर रह चुके हैं, स्टेट्समैन यानी गवर्नेंस में रह चुके हैं, पॉलिटिशियन रह चुके हैं और ऑथर भी रह चुके हैं। ये नाइन्थ प्राइम मिनिस्टर के तौर पे इंडिया को सर्व कर चुके हैं। कब से कब तक? 1991 से 1996। 1991 सुन के कुछ कान खड़े हुए क्या? कुछ ध्यान कहीं गया? 1991 में इंडिया एलपीजी लेकर के आया था। कौन सा एलपीजी? ये पेट्रोलियम गैस वगैरह वाले बात नहीं कर रही हूँ मैं। लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, यानी ओपन इकोनॉमी की तरफ हम मूव किए थे, राइट। तो इंडिया के अंदर जो एलपीजी लाने वाली सरकार थी या जो प्राइम मिनिस्टर थे जिनके समय ये हुआ था, वो कौन थे? पीवी नरसिम्हा राव थे। Very important. इनका बर्थ 28 जून 1921 में हुआ करीमनगर में, जो कि प्रेजेंट डे तेलंगाना के अंदर पड़ता है। और ये डेटा आपको प्राइम मिनिस्टर्स का जो ऑफिशियल पोर्टल है गवर्नमेंट वेबसाइट पे, वहाँ दिख जाएगा। इनकी डेथ 23 दिसंबर 2004 में हुई थी नई दिल्ली के अंदर। पर डेथ के बाद इनके बड़ी कंट्रोवर्सी हो गई थी। इनको यहाँ ना क्रिमेटोरियम दे करके इनको कहा गया कि आप अपने होम टाउन जा करके वहाँ पे इनका दाह संस्कार वगैरह करिए। तो काफ़ी इसको लेके गहमा गहमी हुई थी। एनी which ways 23 दिसंबर को पीवी नरसिम्हा राव जी की डेथ एनिवर्सरी होती है और इसी दिन जो हम अगले पढ़ेंगे चौधरी चरण सिंह जी, उनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है। ठीक है, तो ये एक फैक्ट आप याद ऐसे रख सकते हो। चलिए, सो अब इनके कार्यकाल के बारे में पूरा देखते हैं। बहुत प्रोमिनेंट कांग्रेस लीडर थे ये आंध्र प्रदेश के। उस समय में आंध्र प्रदेश और तेलंगाना अलग अलग नहीं थे, तो आंध्र प्रदेश के प्रोमिनेंट कांग्रेस लीडर के तौर पे पीवी नरसिम्हा राव जी ने काम किया था। फ्रीडम फाइटर रह चुके हैं। हैदराबाद का जो वंदे मातरम मूवमेंट था नाइनटीन थर्टीज़ में जो चल रहा था, लेट नाइनटीन थर्टीज़ में, उसमें इन्होंने अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था। साउथ इंडिया से पहले पर्सन जो कि प्राइम मिनिस्टर बने कौन थे? पीवी नरसिम्हा राव थे, right. And also first Congress prime minister outside Nehru Gandhi family. Nehru Gandhi family से, नेहरू एंड गांधी फैमिली से कोई भी पीएम बना हो, uh, मतलब के बाहर कोई पीएम बना हो और वो कांग्रेस का हो, ऐसा अकेला व्यक्ति कौन था सबसे पहला? वो थे पीवी नरसिम्हा राव। और सिंप्लीफाई कर देती हूँ, फर्स्ट कांग्रेस प्राइम मिनिस्टर जो कि नेहरू गांधी फैमिली को नहीं बिलोंग करते थे वो पीवी नरसिम्हा राव थे। Let me put it simplify. 1991 की अगर हम बात करें तो ग्लोबलाइजेशन, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ये जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स थे जिसने काइंड ऑफ ओपन किया था इंडियन इकोनॉमी को, वो भी इन्हीं के टेन्योर के अंदर लाए गए थे। And one of his famous books the Insider, तो पूछ लिया जाए द इनसाइडर के ऑथर कौन है, सो PV Narasimha Rao. Got it? चलो जी, थर्ड पर्सन जिनको अनाउंस किया गया है अभी भारत रत्न के लिए, चरण सिंह, पॉपुलरली चौधरी चरण सिंह भी हम इनको बोलते हैं। जाट समुदाय से बिलोंग करते हैं और जाट समुदाय से प्राइम मिनिस्टर बनने वाले व्यक्ति और यूपी के सीएम बनने वाले व्यक्ति काफ़ी पॉपुलर रहे। जो आ, किसान समुदाय है उसके अंदर अपना काफ़ी होल्ड इन्होंने बनाया था। तो चलिए देखते हैं इनके बारे में। चौधरी चरण सिंह, बर्थ 23 दिसंबर, कौन से डे की तरह ऑब्जर्व किया जाता है 23 दिसंबर? लिखो, इंपॉर्टेंट डेज में पढ़ते हैं। 23 दिसंबर 1902 नूरपुर मेरठ या मेरठ यूपी के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर इनका जन्म हुआ। डेथ एनिवर्सरी इनकी 29 मई को ऑब्जर्व की जाती है। इनके क्रेमेटोरियम का नाम, या जिसे हम समाधि स्थल बोलते हैं, उसका नाम किसान घाट। किसानों से जुड़े हुए नेता ये रहे तो किसान घाट इनकी क्रेमेटोरियम का नाम है। और फ्रीडम स्ट्रगल से काफ़ी डीपली एसोसिएटेड रहे, गांधी जी को फॉलो करते थे, कई बार जेल गए हैं आंदोलन के चलते, और इंडियन नेशनल कांग्रेस से जुड़ कर के ये राजनीति के अंदर आए थे। लेकिन फिर इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस का साथ छोड़ा और पहली बार जब ये यूपी के सीएम बने तो कांग्रेस के साथ नहीं थे। 1967 में ही becomes the CM of Uttar Pradesh. कौन से स्टेट के सीएम बने? उत्तर प्रदेश के बने। संयुक्त विधायक दल की कोalition सरकार थी जिसके साथ ये सीएम बने थे। ओके, दोबारा ये सीएम बने हैं उत्तर प्रदेश के 1970 में, तो दो बार इन्होंने सीएम पोजीशन संभाली है। और दूसरी बार इनको कांग्रेस सरकार का साथ मिला था, फिर वो साथ हट गया, तो थोड़े थोड़े कार्यकाल के लिए रहे हैं, पर ये रहे हैं सीएम। इंडिया के फिफ्थ प्राइम मिनिस्टर के तौर पे इन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं जुलाई 1979 से जनवरी 1980 तक। Okay, then chief architect land reform के माने जाते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर। लैंड रिफॉर्म्स लाने में इनका बहुत अहम भूमिका रही है। किसानों से जुड़े हुए नेता रहे, इसलिए इनको चैंपियन ऑफ पेजेंट्स भी कहा जाता है। फार्मर वेलफेयर से काफ़ी इन्होंने काम किया है। इनकी काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट राइटिंग्स, बुक्स और पैम्फलेट्स वगैरह रहे। One of his famous book is abolition of zamindari, two alternatives, abolition of zamindari, land reform से रिलेटेड आप बात कर सकते हो। ठीक है, तो ये थे Chaudhary Charan Singh for you, PV Narasimha Rao for you and M S Swaminathan for you. और इससे पहले हमने कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में सब कुछ पढ़ा था, एल के आडवाणी जी के बारे में सब कुछ पढ़ा था। तो ये टोटल पांच लोग जिनको भारत रत्न मिला। अब आते हैं आपके मन में उठ रहे इतनी देर से एक सवाल पे और उसको एड्रेस करते हैं कि मैम पांच भारत रत्न कैसे? आपने कहा था, और इनफैक्ट भारत रत्न की ऑफिशियल वेबसाइट भी बोलती है that number of Bharat Ratna awards is restricted to a maximum of three in a particular year. So my dear students, answer है एक्सेप्शन।
एक्सेप्शन के तहत इस बार पांच भारत रत्न दिए गए और पहली बार ये एक्सेप्शन नहीं हो रहा है। 1999 के अंदर भी फोर भारत रत्न दिए गए थे चार लोगों को, और इस बार 2024 में पांच लोगों को दिया गया है। Maximum number of Bharat Ratna आज तक किसी साल में अलॉट हुए हैं तो 2024 में पांच लोगों को हुए हैं। सो एक्सेप्शन से सब कुछ पॉसिबल है, राइट। चलिए, so like I had told you, Bharat Ratna highest civilian award है और 1954 में इसकी शुरुआत होती है। तीन लोगों को ये दिया जाता है और तीनों का सरनेम are से है, राजगोपालाचारी, रमन और Radhakrishnan. So doctor Radhakrishnan, C V Raman and C Rajagopalachari, ये तीन लोग पहले रिसिपेंट्स बनते हैं भारत रत्न के इन 1954। एक्सेप्शनल सर्विस या परफॉर्मेंस अगर दें किसी उत्कृष्ट लेवल की जिससे समाज का भी भला हो रहा हो, लोगों का भी भला हो रहा हो, तो भारत रत्न दिया जाता है। पहले ओरिजिनली भारत रत्न सिर्फ जीवित लोगों को दिया जाता था, लेकिन 1966 में पहली बार ये पॉस्थ्यूमस कैटेगरी में भी दिया जाने लगा, यानी मरणोपरांत भी दिया जाने लगा। किसी व्यक्ति का निधन हो गया है तो भी उनको भारत रत्न कॉन्फर किया जा सकता है। चलो जल्दी बताओ कि सबसे पहले पॉस्थ्यूमस भारत रत्न अवार्ड किसको मिला था? पढ़ चुके हैं, write down in the comment section. और भारत रत्न के लिए रिकमेंडेशन कौन देते हैं? प्राइम मिनिस्टर देते हैं प्रेसिडेंट को, और फिर प्रेसिडेंट कॉन्फर करते हैं भारत रत्न। समझ में आ गया जी? चलिए आगे बढ़ेंगे। भारत रत्न की पूरी कहानी खत्म हो गई है, अच्छा खासा चंक आपका तैयार हो चुका है। यहाँ से कोई भी क्वेश्चन बने तो आप मिस आउट डेफिनेटली नहीं करोगे, इतनी तैयारी पक्की आपकी हो चुकी है। अब हम आते हैं 10 फरवरी, आज के दिन को एक इंपॉर्टेंट डे की तरह ऑब्जर्व किया जाता है, नेशनल डीवर्मिंग डे। कुछ लोगों के दिमाग में कीड़े होते हैं, उनको तो डीवर्म नहीं कर सकते, पेट के कीड़े डीवर्म किए जा सकते हैं। नेशनल डीवर्मिंग डे है 10 फरवरी। कीड़े ऐसे कुलबुलाते हैं ना कि हमें प्यार है आपके गट से, अगर कचरा खाओगे, गंदा खाओगे तो हम कीड़े आपके पेट में घूमेंगे। तो बस उन्हीं कीड़ों को हटाने के लिए नेशनल डीवर्मिंग डे ऑब्जर्व किया जाता है। कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of health and family welfare है जो इस दिन को ऑब्जर्व करती है। और इस दिन 2015 से 2015 से दिन ऑब्जर्व किया जा रहा है। जितनी आंगनवाड़ीज होती हैं, स्कूल्स होते हैं, वहाँ पे कैंपेन चलाई जाती है, डीवर्मिंग की दवाई दी जाती है और एक साल से लेके 19 साल तक के लोगों को डीवर्मिंग एडमिनिस्टर की जाती है। तो वर्म्स जो होते हैं, सॉइल ट्रांसमिटेड हेलमिन्थ्स, हेलमिन्थ्स होते हैं वर्म्स जो कि मिट्टी वगैरह से आपके पेट में चले जाते हैं, आपके आंतों के अंदर आपका न्यूट्रिशन ले रहे होते हैं, आपकी ग्रोथ को रोक देते हैं, उनको डीवर्म करने के लिए ये 10 फरवरी को एक डोज दी जाती है और फिर एक महीने बाद टेंथ ऑफ अगस्त को दूसरी डोज एडमिनिस्टर की जाती है। समझ में आ गया डीवर्मिंग डे? आगे देखेंगे। वर्ल्ड पल्सेस डे भी आता है टेंथ ऑफ फरवरी को। डीवर्म कर दिया, अब उसके बाद पल्सेस खा लीजिए, यानी दलहन, दालें जिसमें आती हैं। सो, इसकी थीम इस बार की क्या रही? Nourishing soils and people through power of pulses. World pulses day है ना, जो भी इंटरनेशनल लेवल के इंपॉर्टेंट डेज होते हैं यूजुअली उनकी थीम डिक्लेयर की जाती है। तो वर्ल्ड पल्सेस डे की थीम क्या रही? इंपॉर्टेंट डे है, just to tell you. So इसकी थीम रही नरिशिंग सॉइल्स, पहले तो सॉइल नरिश करो, and people through power of pulses. Legumes होते हैं ना ये, तो नाइट्रोजन फिक्सिंग में भी काम करते हैं, सॉइल के अंदर नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ाते हैं और हमारे अंदर भी प्रोटीन की मात्रा बढ़ा देते हैं।
सो टेंथ फेब को ही वर्ल्ड पल्सेस डे आता है। Pulses nourishing soil and people, nourishing soil and people through power of pulses, यहाँ ये लिखा है, पर एक्चुअल थीम अगर आप देखोगे ये है। कोई बात नहीं, कीवर्ड्स पकड़ लो, बात सेम ही है। इसको यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 2018 के अंदर डेजिग्नेट किया था as a as world pulses day. So theme ये याद रखिएगा, pulses nourishing soils and people. आगे बढ़ेंगे। ओके, सो पिछली बार ही डिक्लेयर किया गया था कि हम एक इंपॉर्टेंट डे ऑब्जर्व करेंगे 10 फरवरी को, और वो है international day of Arabian leopards. Arabian leopards, दुनिया के अंदर लेपर्ड्स की if I am not mistaken 9 species हैं, और उनमें सबसे छोटा जो है वो अरेबियन लेपर्ड है और क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आता है। बाकी लेपर्ड्स यूजुअली वल्नरेबल कैटेगरी में जाते हैं, लेकिन ये वाला क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर देखा जाता है। तो यूनाइटेड नेशंस ने ही 2023 के अंदर एक रेजोल्यूशन पास किया था जिसके तहत ये डिसाइड हुआ कि अगले साल से यानी 2024 से international day of Arabian leopards observe किया जाएगा। तो इस साल ये पहली बार ऑब्जर्व किया जा रहा है। Got it? चलो, so United nation general assembly ने प्रोक्लेम किया इस दिन को। क्रिटिकली एंडेंजर्ड है अरेबियन लेपर्ड और अपेंडिक्स वन ऑफ साइट्स में लिस्टेड है। साइट्स क्या है? Convention on international trade in endangered species. ऐसी स्पीशीज जो कि अपेंडिक्स वन में लिस्टेड होती हैं, आप इनका ट्रेड नहीं कर सकते, खरीद बेच नहीं कर सकते, बिल्कुल कानूनन अपराध होता है ये। 1975 से ये साइट्स के अपेंडिक्स वन के अंदर लिस्टेड है। Appendix one highest degree of protection देता है साइट्स के हिसाब से। जैसे हम वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन बोलते हैं ना इंडिया के केस में, ऐसे ही साइट्स में appendix one highest degree of protection देता है। Arabian leopard Panthera pardus nimr, ये इसका जूलॉजिकल नेम है। बहुत लिमिटेड डिस्ट्रीब्यूशन है इसका, बहुत थोड़े से एरिया में पाया जाता है। कुछ आइसोलेटेड पॉकेट्स हैं, कहाँ पे? Saudi Arabia, Oman, Yemen, UAE. तो अगर आप देखोगे मिडिल ईस्ट वाला जो हिस्सा होता है ना, वहाँ पे थोड़े थोड़े एरियाज में ये पाया जाता है। यहाँ से आपको काफ़ी कुछ समझने को मिल जाएगा इसके बारे में कि Arabian leopard smallest sub species है लेपर्ड की, और अफ्रीकन लेपर्ड से ऑलमोस्ट हाफ साइज का ये होता है। और एरिड माउंटेन्स मिडिल ईस्ट के जो हैं वहाँ पे यूजली पाया जाता है। दुनिया में 200 से भी कम इसका काउंट रह गया है। Got it? चलिए आगे बढ़ेंगे और अब हम आते हैं खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स। अब जिन बच्चों को नहीं पता वो बोलेंगे मैम खेलो इंडिया कितने टाइम से तो पढ़ रहे हैं हम, खेलो इंडिया यूथ गेम पढ़ लिए, खेलो इंडिया विंटर गेम पढ़ लिए, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम पढ़ लिए। बिल्कुल सही, ये तीनों ही खेलो इंडिया के अंडर में खेलवाए जाते हैं। सो, तीन कैटेगरी में खेलो इंडिया ऑर्गेनाइज किया जाता है, Khelo India youth games, Khelo India winter games, Khelo India university games. ठीक है, तो अब हम यूनिवर्सिटी गेम्स की बात करें। यूथ गेम्स हो चुके, विंटर गेम्स चल रहे हैं और अब ये यूनिवर्सिटी गेम्स है जिनका मैस्कॉट, लोगो, ये सारी चीज़ें अनवील की गई हैं। बढ़े जी आगे, चलो।
सो, असम में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के मैस्कॉट को किया है लॉन्च और ये है एक तितली, तितली और इसका नाम क्या है? अष्टलक्ष्मी, अष्टलक्ष्मी। चलिए, सो असम सीएम हेमंत बिस्व शर्मा जी जो हैं इन्होंने मैस्कॉट लॉन्च किया है Ashtalakshmi fourth Khelo India university games 2023 के। बिल्कुल राइट लिखा हुआ है, 2024 नहीं होगा, 2023 के गेम्स इस साल अराउंड ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं। जैसे यूथ गेम्स भी आपने देखा 2023 के थे, 24 में ऑर्गेनाइज किए गए थे। गुवाहाटी असम के अंदर मैस्कॉट को लॉन्च किया गया, अष्टलक्ष्मी नाम याद रखिएगा, Ashtalakshmi. And logo, anthem, mascot, jersey, torch, ये सारी चीजें भी अनवील की गई। गॉट इट। अब अष्टलक्ष्मी क्या है? बटरफ्लाई है। ओके, चलो यहीं पे मुझे बता दो, खेलो इंडिया यूथ गेम्स और Khelo India winter game, winter games वाला मैं बता देती हूँ। स्नो लेपर्ड जो होता है वो मैस्कॉट है खेलो इंडिया विंटर गेम्स का। खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मैस्कॉट जल्दी से लिखो, तमिलनाडु के अंदर होस्ट किए गए थे इस बार, लिख दीजिए। और जो विंटर गेम्स हैं वो लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर में होस्ट हो रहे हैं। So fourth Khelo India university games कहाँ होंगे? असम के अंदर होंगे। कब होंगे? 19 टू 29 फरवरी होंगे, अभी थोड़ा टाइम है। और करीब 200 यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करेंगी 20 स्पोर्ट्स डिसिप्लिन्स के अंदर, जिनमें से 16 असम के अंदर होंगे और जो बचे हुए चार हैं वो बाकी नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट्स के अंदर होंगे। जैसे जैसे शेड्यूल सामने आएगा बता दिया जाएगा, जिसमें बॉक्सिंग, वेट लिफ्टिंग, रेसलिंग और योगासन है, ये दूसरे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में होंगे, बाकी 16 असम के अंदर खेले जाएंगे। ओके, अब खेलो इंडिया गेम्स के बारे में थोड़ा देख लेते हैं क्योंकि बहुत बार न्यूज़ में आ चुके हैं, थोड़ा स्टैटिक देखना बनता है। सो खेलो इंडिया प्रोग्राम जो था वो खेलो इंडिया स्कूल गेम्स के साथ शुरू हुआ। अब आप बोलोगे मैम स्कूल गेम्स भी होते हैं? नहीं, अब नहीं होते, उन्हीं को हम खेलो इंडिया यूथ गेम्स बोल देते हैं अब, ठीक है। सो खेलो इंडिया स्कूल्स गेम के साथ खेलो इंडिया प्रोग्राम की शुरुआत 2018 में होती है। फिर इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन जुड़ जाता है इस पूरे प्रोग्राम के साथ और 2019 में इन स्कूल गेम्स को ही रीनेम कर दिया जाता है खेलो इंडिया यूथ गेम्स के तौर पे। समझ में आई बात? तो खेलो इंडिया यूथ गेम कब से हो रहे हैं? 2019 से हो रहे हैं। First edition Khelo India winter games का, यूथ गेम्स का तो हमने देख लिया 2019 में हुआ, विंटर गेम्स का पहला एडिशन 2020 में लेह एंड गुलमर्ग कश्मीर के अंदर हुआ, ठीक है। First Khelo India university games भी 2020 में हुए, कलिंग इंस्टीट्यूट ओडिशा के अंदर खेले गए। ये तो हुआ फर्स्ट फर्स्ट। अब रिसेंट रिसेंट वाली बात कर लेते हैं। तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स का सिक्स्थ एडिशन इस बार ऑर्गेनाइज करवाया गया जनवरी में तमिलनाडु के अंदर, ठीक है। विजेता टीम बताओगे? बताओगे? चलो बताओ, विनर, ओवरऑल विनर कौन सी टीम रही है, tell me. Then Khelo India winter games 2024 अभी चल रहे हैं। फर्स्ट जो फेज था लद्दाख वाला, जब से लद्दाख यूनियन टेरिटरी बना है पहली बार होस्ट कर रहा है, सो वो हो चुका है लेह लद्दाख में। सेकंड जो इसका एडिशन है या फेज है, नॉट एडिशन, वो गुलमर्ग जम्मू एंड कश्मीर में होना बाकी है।
ठीक है जी, क्लियर हो गई न्यूज, आगे बढ़ेंगे। एक अपॉइंटमेंट देखते हैं। LIC म्यूचुअल फंड ने अपॉइंट किया है रवि कुमार, रवि कुमार झा को, Ravi Kumar Jha as MD and CEO. LIC mutual fund, LIC की बात नहीं कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, ये म्यूचुअल फंड की बात हो रही है। LIC and LIC mutual fund are different. LIC mutual fund को कौन अब हेड करेंगे as MD and CEO? Ravi Kumar Jha head करने वाले हैं। अगला अपॉइंटमेंट भी देखिएगा, Tata AIA life, Tata AIA life ने अपॉइंट किए हैं CEO and MD Venkatachalam H. Venkatachalam, Venkatachalam होंगे टाटा एआईए लाइफ के नए CEO and MD. Then moving over to Oscars. Oscars March के अंदर होने हैं, लेकिन एक अनाउंसमेंट आया कि एक और कैटेगरी ऑस्कर्स में ऐड कर दी गई है। अभी तक जितने भी कैटेगरी में अवार्ड दिए जाते हैं उनमें एक और एडिशन आ गया है। तो Oscar announces a new award for casting directors. Casting directors कौन होते हैं? जो पर्टिकुलर रोल के लिए किसी व्यक्ति को कास्ट करते हैं कि अच्छा सो एंड सो रोल है, मुझे लगता है इस एक्टर या इस एक्ट्रेस को कास्ट करना चाहिए, उसको कहते हैं कास्टिंग डायरेक्टर्स। तो कास्टिंग डायरेक्टर्स के लिए एक और कैटेगरी डाली गई है अकेडमी अवार्ड्स में। तो उसका टाइटल क्या रहेगा proper? Academy awards for achievement in casting, इस नाम से अवार्ड दिया जाएगा। और नाइन्टी एट्थ एडिशन जो होंगे ना 2026 में, इस बार जो अकेडमी अवार्ड्स होंगे वो नाइन्टी सिक्स्थ एडिशन है, ठीक है। सो नाइन्टी एट्थ एडिशन 2026 में ऑर्गेनाइज किए जाएंगे फॉर परफॉर्मेंस इन 2025। अब देखो 2024 में अवार्ड जो दिए जाएंगे इस बार वो किसके बेसिस पे होंगे? 2023 में जो पिक्चर्स वगैरह मूवीज वूवीज आई हैं उसी बेसिस पे ना। तो जो नाइन्टी एट्थ एडिशन होगा 2026 में वो किसके बेसिस पे दिया जाएगा? 2025 की परफॉर्मेंस के बेसिस पे। तो नाइन्टी एट्थ अकेडमी अवार्ड जो 2026 में होंगे तब से ये वाली कैटेगरी में अवार्ड दिया जाएगा। गॉट इट? कोई प्रॉब्लम नहीं? चले आगे, चलिए अब हम बढ़ते हैं इंडेक्स की तरफ। एक रैंकिंग सामने आई है और वो रैंकिंग है ट्रैफिक से रिलेटेड, कहाँ कितना ट्रैफिक होता है, कहाँ बहुत देर लगती है एक डेस्टिनेशन तक पहुँचने में। तो टॉप टेन वर्स्ट ट्रैफिक वाली सिटीज़ का एक इंडेक्स आया और उसमें इंडिया से दो सिटीज शामिल हैं, बेंगलुरु, पुणे। ठीक है, ट्रैफिक का हाल ख़राब है। बेंगलुरु की परफॉर्मेंस पिछले साल से थोड़ी इंप्रूव हुई है, लेकिन अभी भी top ten worst traffic cities में बेंगलुरु और पुणे का नाम इंडिया से जाता है ग्लोबल लेवल पे। So Bengaluru and Pune among the ten worst for traffic. कौन सा, किसकी स्टडी के हिसाब से ये? टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2023। आप बोलोगे मैम ये इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा नाम सुन के, टॉम टॉम इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो टॉम टॉम कंपनी है वो स्पेशलाइज करती है लोकेशन टेक्नोलॉजी के अंदर और फिर आ, सारी इन्फॉर्मेशन लेके पर्टिकुलरली ट्रैफिक से रिलेटेड हर साल ये अपना इंडेक्स या रैंकिंग पेश करते हैं। Tom Tom traffic index 2023 Bengaluru and Pune. ठीक है, सो इस रिपोर्ट में 387 स्टडीज सिटीज़ को स्टडी किया गया 55 कंट्रीज में, कैसे उनके ट्रैफिक से travel time, fuel cost, carbon emission सब अफेक्ट हो रहे हैं और फिर पूरी एक रैंकिंग सामने लाई गई। ठीक है, 600 मिलियन कार नेविगेशन सिस्टम्स से डेटा निकाला गया और फिर रैंकिंग बनाई गई। लंदन में स्लोएस्ट ट्रैफिक है, यानी कि 10 किलोमीटर पहुँचने में एक एवरेज टाइम जो लगता है ना, तो वो सबसे ज़्यादा टाइम लंदन के अंदर लगता है। London has got the slowest traffic in 2023। बात करें बेंगलुरु की तो बेंगलुरु सिक्स नंबर पे है, पुणे सेवेंथ नंबर पे है in terms of average travel time in 10 kilometres. तो कितना टाइम लग रहा है 10 किलोमीटर का एवरेज टाइम, या फिर ओवरऑल कितना टाइम लग रहा है, उसमें सिक्स नंबर पे बेंगलुरु, सेवेंथ नंबर पे पुणे। ध्यान दीजिएगा, this is on average travel time, लेकिन अगर आप बात करोगे कंजेशन की तो रैंकिंग अलग है। उससे पहले ये देखो, बेंगलुरु ने अपनी रैंकिंग बेटर की है। 2022 में सेकंड वर्स्ट सिटी था in terms of travel time, अब सिक्स्थ नंबर पे है, तो इंप्रूवमेंट है जी, इंप्रूवमेंट है, ठीक है। कंजेशन की अगर हम बात करें, कंजेशन भीड़ भड़क्का, ट्रैफिक जाम हो जाता है, ओके, तो कंजेशन की अगर हम बात करें तो बेंगलुरु दूसरे नंबर पे है, पुणे सातवें नंबर पे है। हाँ, तो ट्रैवल टाइम में तो बेंगलुरु फिर ठीक है, पर अभी भी कंजेशन में तो सेकंड नंबर पे ही है। ये आप देख सकते हो लंदन, ये ट्रैवल टाइम के बेसिस पे अगर आप देखोगे तो ये लगा हुआ है। ट्रैवल टाइम में लंदन वर्स्ट है, इसलिए टॉप रैंक पे है। और ये आप बेंगलुरु देख सकते हो, पुणे देख सकते हो सिक्स्थ एंड सेवेंथ पे, राइट। कंजेशन में अगर आप देखोगे तो देखो लंदन की परसेंटेज इतनी ज़्यादा नहीं है, डबलिन की सबसे ज़्यादा कंजेशन है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे बेंगलुरु सेकेंड नंबर पे आता है। लिस्ट और लंबी है पर इतना ही देखना काफ़ी रहेगा। Got it? चलिए अगली खबर अब हम नेशनल कैटेगरी ऑफ न्यूज़ से लेते हैं। और मत प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना नहीं बात कर रही हूं मैं, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की बात मैं नहीं कर रही हूं। इसी के अंडर में एक सब स्कीम लॉन्च की गई है। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के अंडर में एक सब स्कीम लॉन्च की गई है, उसका नाम क्या है? प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना, P M M K S S Y, ठीक है। और इसको कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है। तो फिशरीज के सेक्टर में माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेस को बढ़ावा मिलेगा और uh, किसान जो हैं वो और समृद्ध हो पाएंगे, उनको क्रेडिट फैसिलिटीज से और जोड़ा जाएगा। तो मेन फिशरीज को माइक फिशरीज के सेक्टर में और फिशरमैन्स को सपोर्ट करने के साथ साथ माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस को बढ़ावा दिया जाए, इसके लिए इस सब स्कीम को लाया गया है। 6000 करोड़ का आउटले रखा गया है फॉर द नेक्स्ट 4 इयर्स, यानी कि 2024, 23-24 से लेके 26-27 तक जितने भी स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज हैं उनके अंदर अगले 4 सालों में 6000 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट या आ, का खर्चा इस स्कीम के तहत किया जाना है। 40 lakh small and micro enterprises जो क्रेडिट फैसिलिटी से जुड़ सकें एंड नए खुल सकें, ये एक टारगेट रखा गया है। एंड 6.4 लाख माइक्रो एंटरप्राइजेस को सपोर्ट किया जा सके, 55 फिशरी कोऑपरेटिव्स को सपोर्ट किया जा सके, ये सब कुछ और एडिशनल पॉइंटर्स हैं। मोटी मोटी बातें इतनी आपको ध्यान रखनी है कि प्रधानमंत्री मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना लॉन्च की गई है as a sub scheme of प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना और 6000 करोड़ का आउटले है अगले चार सालों के लिए और इसमें बढ़ावा दिया जाएगा फिशरीज सेक्टर को फॉर्मलाइज करना, अनऑर्गेनाइज है तो उसको ऑर्गेनाइज करना, फॉर्मलाइज करना और micro and small enterprises fishery sectors में और आ सकें, इसको बढ़ावा देना। गॉट it? यही सब अब आपको यहाँ लिखा हुआ मिल जाएगा, सब हमने पोस्टर से पढ़ लिया। Government approve sub scheme PM Matsya Kisan Samriddhi Yojana, central sector sub scheme है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के अंडर में। फॉर्मलाइज करना फिशरी सेक्टर को, फिशरीज में माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस को बढ़ावा देना और उनको इंस्टीट्यूशनल क्रेडिट फैसिलिटी से जोड़ना, यानी कि उनको लोन्स वगैरह मिल सकें ताकि वो अपना काम शुरू कर सके, आगे बढ़ा सके। समृद्धि योजना है, देखो नाम में समृद्धि आ रहा है ना, तो छोटे छोटे जो एंटरप्राइजेस हैं फिशरी सेक्टर में उनको सब्सिडाइज लोन्स वगैरह प्रोवाइड करने के लिए योजना लाई जाती है और इसलिए आउटले रखा जाता है कि 6000 करोड़ रुपए हैं ताकि हम लोन्स एटसेट्रा दे सकें, ईजी लोन्स अगले चार सालों के लिए। एंड uh, इसी के साथ साथ कैबिनेट ने अप्रूव किया एक्सटेंड करना एक फंड को, fisheries infrastructure development fund FIDF जो है उसको फर्दर एक्सटेंड कर दिया गया है तीन साल के लिए 2025-26 तक। इसके तहत भी राशि प्रोवाइड की जाएगी। गॉट it? तो ये स्कीम समझ में आ गई। अब हमने क्योंकि प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का बात की बात छेड़ी है तो अब इसके बारे में पढ़ना पड़ेगा। कब लॉन्च हुई थी ये? सो सितंबर 10, 2020 को इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। फ्लैगशिप स्कीम है, यानी एक मेजर स्कीम है डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज की, जो कि ministry of fisheries, animal husbandry and dairying के अंडर में आती है। यूनियन मिनिस्टर कौन है इसके? पुरुषोत्तम रूपाला जी हैं। इसका गोल है to achieve blue revolution, green revolution जिसे हम हरित क्रांति कहते हैं, ये ब्लू रेवोल्यूशन है। फिशरीज के सेक्टर में हम काफ़ी ग्रो कर जाएं, आत्मनिर्भर बन सकें उसके लिए। और 2020 से 2025 के लिए स्कीम को लाया गया था। 20,000 अप्रॉक्सीमेटली 20,000 करोड़ के इन्वेस्टमेंट के साथ इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। ठीक है, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना समझ में आ गई। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। अब एक अमेंडमेंट बिल है जिसको पास कर दिया है पार्लियामेंट ने, उसकी हम बात कर लेते हैं। The water prevention and control of pollution amendment bill 2024। ठीक है, so the water prevention and control of pollution amendment bill 2024, इसको पार्लियामेंट ने कर दिया है पास।
तो अब ये क्या है, इस, इस बिल के तहत, इस अमेंडमेंट बिल के तहत, अमेंडमेंट बिल कब, कब लाया जाता है? जब आपको एग्जिस्टिंग बिल के अंदर या एक्ट के अंदर बदलाव करने होते हैं। एग्जिस्टिंग एक्ट के अंदर बदलाव करने के लिए अमेंडमेंट लाया जाता है। तो कौन से एक्ट के अंदर बदलाव करना चाहता है ये bill? Water prevention and control of pollution act 1974 में ये बदलाव करना चाहता है। इस एक्ट के तहत central and state pollution control boards गठित किए जाते हैं, बनाए जाते हैं ताकि वाटर पोल्यूशन वगैरह नहीं हो और अगर हो रहा है तो उनको दंडित किया जा सके। ठीक है, तो ये जो कानून है ऑलरेडी, इसमें बदलाव लाने के लिए इस अमेंडमेंट बिल को लाया गया और इसको अप्रूवल मिल गया। समझ में आ गई इतनी बात? ठीक है। अब आ, पहली बात तो ये, इसको पायलट किसने किया, यानी इसको पेश किसने किया? तो इसको पेश किया हमारे यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्टर भूपेंद्र यादव जी ने। यहाँ तक भी समझ में आ गई। अब ये अमेंडमेंट क्यों लाया गया, क्या चेंजेस चाहते हो आप इस एक्ट के अंदर? तो सबसे पहली चीज कि अगर थोड़े माइनर माइनर ऑफेंसेस हो जाते हैं ना वाटर पोल्यूशन से रिलेटेड, तो ऐसा नहीं है कि आप सीधे क्रिमिनल चार्जेस लगा दीजिए और पनिशमेंट्स दे दीजिए। तो उसको डीक्रिमिनलाइज करने के लिए पहला चेंज तो ये मान, मांगा गया और उसके लिए अमेंडमेंट बिल लाया गया। So decriminalise minor offences related to water pollution, और उसकी जगह आप क्या करो, मॉनेटरी पेनल्टी, पेनल्टी लगा दो, पैसों की पेनल्टी लगा दो। तो अगर थोड़े थोड़े कोई ऑफेंस कर रहा है, कोई इंडस्ट्री है, कोई इंडिविजुअल है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, तो आप एकदम क्रिमिनल चार्जेस मत लगाओ, उसमें आप माइनर केसेस के अंदर मॉनेटरी पेनल्टी लगा दो। ठीक है, दस हज़ार से लेके पंद्रह लाख रुपए तक का पेनल्टी लगाया जा सकता है। दूसरी चीज़, अच्छा पहले तो इससे क्या होगा, इससे जो सिटीजन्स हैं, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो थोड़े फ्री माइंड से काम कर सकते हैं, बहुत डर में काम नहीं करेंगे, अरे भाई हमसे थोड़ी बहुत गलतियां हो गई तो क्रिमिनल चार्जेस ठुक जाएंगे। ओके, दूसरी चीज़, इस बिल ने प्रपोज किया है central government will prescribe manner of nomination of chairperson of state pollution control board. तो स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो है उसके ऊपर सेंटर को थोड़ी ज़्यादा पावर दी गई है। सेंट्रल गवर्नमेंट बताएगी कि किस तरह से आप चेयरपर्सन को नॉमिनेट करोगे for state control board of pollution. समझ में आ गई बात? ओके। दूसरी चीज, सेंट्रल गवर्नमेंट को और पावर दी जा रही है किस कॉन्टेक्स्ट में, to issue guidelines on the matter, कि भाई जो आ, आपके स्टेट कंट्रोल स्टेट बोर्ड है फॉर पोल्यूशन, तो अगर उन्होंने किसी इंडस्ट्री को लगाने के लिए ग्रांट दिया है या रिफ्यूज़ल किया है या कैंसिल किया है, तो उससे रिलेटेड जो गाइडलाइंस हैं कि किस केस में आप अप्रूव करोगे, किस केस में कैंसिल करोगे, वो गाइडलाइंस भी कौन इशू करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट इशू करेगी। ठीक है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट को स्टेट बोर्ड ऑफ पोल्यूशन के ऊपर काफी पावर्स इस नए लॉ ने दे दी हैं। गॉट इट, इस अमेंडमेंट बिल के थ्रू। सो स्टेट बोर्ड इस बताता है भाई कौन सी इंडस्ट्री, ऑपरेशन या प्रोसेस जो है वो उसको ग्रांट दे, रिफ्यूजल दे, कंसेंट दे, नहीं दे। लेकिन अब इससे रिलेटेड जो गाइडलाइंस हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आएंगी। सो, अभी इसको हिमाचल प्रदेश और राजस्थान दो स्टेट्स में और सभी यूनियन टेरिटरी में लागू किया जाना है इस अमेंडमेंट को, और धीरे धीरे फिर बाकी जगह होगा। I hope the entire thing is clear to you. चलिए अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। IIT Madras and Munitions India Limited जो है उन्होंने एक आपस में एक कोलिजन बोल दीजिए या फिर आपस में वो साथ आए हैं to make country's first indigenously design smart ammunition, गोला बारूद जिसे हम कहते हैं ना अम्यूनिशन। सो एक स्मार्ट अम्यूनिशन इंडिया का खुद का इंडिजिनसली डेवलप किया जा रहा है। उसके लिए दो कौन सी संस्था साथ में आ रही हैं, IIT Madras and Munitions India Limited MIL। So IIT Madras collaborate with Munitions India to develop India's first, Bharat का पहला इंडिजिनसली डिजाइन, भारत में ही डिजाइन किया गया 155 mm का स्मार्ट अम्यूनिशन। अब स्मार्ट अम्यूनिशन से हम क्या कह समझते हैं अभी वो मैं बताऊंगी। स्मार्ट अम्यूनिशन से हम ये चाह रहे हैं कि जो हमने टारगेट पे इसको भेजा है, फेंका है, टारगेट पे इसको छोड़ा है, तो वहाँ सर्कुलर एरर प्रोबेबल्स जो हैं वो बेटर अचीव हो सके। सर्कुलर एरर प्रोबेबल्स का मतलब, जैसे आपने कभी वो देखा है तीरंदाजी या शूटिंग वगैरह जो होती है, ये आपका बुल्सआई है, फिर ये अलग अलग एरियाज बने हुए होते हैं रेडियस के बेसिस पे, राइट। तो पहले अभी जो हमारे पास करंट अम्यूनिशंस वगैरह हैं उनका 500 मीटर तक का सर्कुलर एरर प्रोबेबल होता है, यानी अगर आपको यहाँ हिट करना है तो मान लीजिए 500 मीटर की दूरी तक का प्रिसिजन हम लेके चलते हैं कि इतनी दूरी तक तो हिट हो ही जाएगा, right, depending on the munitions. लेकिन अब जो नई टेक्नोलॉजी से हम बना रहे हैं इंडिजिनसली, उसमें हम 10 मीटर का, कितना, 10 मीटर का प्रिसिजन अचीव कर पाएंगे। इस तरह के स्मार्ट म्यूनिशंस हम डेवलप कर रहे हैं। ओके, देन आगे बढ़ते हैं। जो स्मार्ट शेल है वो 8 किलोमीटर से लेकर के और 38 किलोमीटर तक की रेंज के अंदर अपना इम्पैक्ट करेगा और इससे एक्यूरेसी तो बढ़ेगी ही, लीथल बहुत ज़्यादा घातक भी होगा और हम इंडिजनाइज भी कर पाएंगे हमारे डिफेंस सिस्टम्स को और डिफेंस सेक्टर को। इसके लिए ये जो कोलिजन है या जो दोनों साथ में आई हैं ऑर्गेनाइजेशन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती है। आईआईटी मद्रास एंड साथ में म्यूनिशंस इंडिया लिमिटेड MIL, दोनों ने साथ में मिलकर भारत का पहला इंडिजिनसली डिजाइन 15 mm का स्मार्ट अम्यूनिशन बनाना है। Got it? चलो अब गोला बारूद से आ जाते हैं थोड़े पेट्स की तरफ, कुत्तों की तरफ चलते हैं या पेट्स की तरफ चलते हैं, जो भी आपके पेट्स होते हैं। टाटा ट्रस्ट, टाटा ट्रस्ट ने काफ़ी सारे हॉस्पिटल्स बनाए हैं ना, टाटा कैंसर हॉस्पिटल बहुत फेमस है, जाना जाता है। इसी तरह से Tata Trust to open India's first state of art, यानी इतने बड़े पैमाने पे अपनी तरह का small animal hospital in Mumbai, छोटे जानवरों के लिए, पेट एनिमल्स, ऐसा नहीं ऊँट हाथी ले आओ, <laughs> स्मॉल एनिमल्स हॉस्पिटल इन मुंबई। तो टाटा ट्रस्ट जानवरों के लिए अपनी तरह का पहला बड़ा हॉस्पिटल मुंबई के अंदर खोलने जा रहा है, one of the largest of its kind.
और इसका इनॉग्रेशन मार्च 2024 के अंदर किया जाएगा। 200 से भी ज़्यादा बेड होंगे, राउंड द क्लॉक सर्विसेज होंगी, ऑपरेशन थिएटर होंगे, सारी फैसिलिटीज़ यहाँ पे होने वाली हैं। ओके, मेजॉरिटी पेट्स आपको डॉग्स देखने को मिलते हैं तो उनका इलाज बहुत ज़्यादा हो पाएगा। अगर हम करंट स्टेटस देखें, ये जो पूरा मैंने एक पिक्चर लगाया ना, इसमें आपको ये दो जगहों पे ध्यान ज़्यादा देना है, बाकी तो सब जनरल बातें हैं। सो, अभी अगर हम इंडिया की बात करें, 32 million pets are there in India, जो हम पालतू जानवर बोलते हैं, और हर साल ये 12% की दर से बढ़ रहे हैं। तो पेट्स की संख्या बहुत ज़्यादा है और इंडिया में 36% रेबीज डेथ भी होती है। पेट्स काट लेते हैं तो अगर वो पहले से वैक्सीनाइज नहीं होते हैं तो रेबीज़ होने के चांसेस होते हैं। तो sixty, thirty six percent of rabies deaths India में होती हैं और उनमें डॉग्स सबसे कॉमन कारण होते हैं रेबीज़ का। और इसीलिए अब ये जो हॉस्पिटल हैं, सर्विसेज हैं, ये थोड़ा इन सब चीज़ों में हेल्प करने वाली हैं। गॉट इट? चलो अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। अमूल प्रेजेंट स्पोर्ट्स एसेस, तो स्पोर्ट्स एसेस अवार्ड दिए गए और उसके अंदर काफ़ी सारे खिलाड़ियों को अवार्ड दिया गया। जूरी मेंबर्स थे, इनके नाम बिल्कुल याद नहीं रखने हैं आपको। एट्थ ऑफ फरवरी को ये अवार्ड सेरेमनी हुई। Sports star aces award 2024, sports star ने एसेस अवार्ड दिए हैं। किस किस को दिए हैं देखते हैं अलग अलग कैटेगरी में। तो best state for promotion of sport, ये अवार्ड किसको मिला? तमिलनाडु को मिला। तमिलनाडु काफी उत्कृष्ट प्रदर्शन कर रहा है स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए। 770 करोड़ से भी ज्यादा का बजट पिछले साल इन्होंने स्पोर्ट्स और इंटरनेशनल कंपटीशन में अपने खिलाड़ियों को भेजने और तैयारी के लिए नेशनल इंटरनेशनल में लगाया था। ठीक है, उसके अलावा I, I D F C first bank life time achievement award. I D F C सिर्फ स्पॉन्सरशिप रीजन से है, अगर आप जनरल देखो तो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको मिला? लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दो लोगों को दिया गया, कर्णम मल्लेश्वरी जो कि वेटरन, वेट लिफ्टर हैं और former Indian cricketer Chandu Borde. Karnam Malleswari और चंदू बोर्डे, इन दोनों को लाइफ टाइम अचीवमेंट मिला है। First ever international icon award भी दिया गया, पहली बार इंटरनेशनल आइकन अवार्ड की कैटेगरी रखी गई, वो किसको गया? मुरलीधरन को गया। देन रोहन बोपन्ना, जिन्होंने हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन डबल्स जीता है और सबसे ओल्डेस्ट खिलाड़ी बन जाते हैं इस खिताब को जीतने वाले, उनको एस ऑफ एसेस अवार्ड दिया गया। एस ऑफ एसेस सबसे पहलों में भी पहला, okay, ace of aces award. अब ये टेबल देख लेते हैं, यहाँ से आपको सब क्लैरिटी मिल जाएगी। सो, अच्छा, अब यहाँ पे ना आपके ट्विन पर्पसेस सॉल्व हो रहे हैं। कौन सा अवार्ड किस इंसान को मिला वो तो आप देख ही रहे हो, वो इंसान कौन से स्पोर्ट्स से जुड़ा हुआ है वो भी मैंने मेंशन कर दिया है, क्योंकि कई बार पूछ लिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल शीतल देवी कौन से स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई है, तो आपको पता होना चाहिए आर्चरी यानी तीरंदाजी। ठीक है, तो चलिए sportsman of the year individual category में स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर दो लोगों को दिया गया, सात्विक साईराज रनकी रेड्डी और चिराग शेट्टी को, दोनों बैडमिंटन बहुत पॉपुलर खिलाड़ी हैं। Sports woman of the year किसको नवाजा गया? रमेश बाबू वैशाली, कौन है? रमेश बाबू आर प्रज्ञानंदा की सिस्टर हैं, ये ग्रैंड मास्टर हैं चेस में, और भाई बहन की जोड़ी, पहली जोड़ी जो ग्रैंड मास्टर है वो इन्हीं की है, आर प्रज्ञानंदा और आर वैशाली की। और साथ साथ सिफ्त कौर सामरा जो कि शूटर हैं, इन दोनों को sports women of the year award दिया गया। Sportsman of the year para sports में सुमित अंतिल को दिया गया जो कि भाला फेंकते हैं, and sports women of the year para sports में टी मुरुगेसन जी को दिया गया बैडमिंटन में। कोच ऑफ द ईयर गए Rahul Dravid. Life time achievement हमने देख ही लिया, Chandu Borde and Karnam Malleswari. Sports star of the year, ये तो स्पोर्ट्समैन थे, ठीक है, अब ये स्पोर्ट्स स्टार है। Sports star of the year Neeraj Chopra को गया, world famous javelin thrower, and sports star of the year female Sheetal Devi को गया, again very popular archer, para archer है, पैरा, अ, गेम्स के अंदर, ठीक है, ये क्लियर हो गया। आगे और है, पिक्चर अभी बाकी है। So best state for promotion of sport हमने देख लिया था, तमिलनाडु, ठीक है। Best PSU, public sector undertaking, promotion of sport के लिए NTPC limited, NTPC limited. Best corporate, ये तो गवर्नमेंट की हो गई, बेस्ट कॉर्पोरेट जिसने स्पोर्ट्स को प्रमोट किया Tata steel limited. Best university for promotion of sport, ये भी तमिलनाडु की एक यूनिवर्सिटी है, SRM institute of science and technology. Ace of aces हमने देख लिया, रोहन बोपन्ना को गया है। इंटरनेशनल आइकन हमने देख लिया, मुथैया मुरलीधरन को गया है। Got it? सो ये स्पोर्ट्स स्टार जो अवार्ड्स थे वो क्लियर हो गए। अगली खबर अब हम सीधे नासा से ला रहे हैं। अर्थ से ही मिलता जुलता पर अर्थ से बड़ा एक प्लैनेट खोजा गया है और उसको सुपर अर्थ नाम दिया गया है। और हमारे जैसा ही वहाँ पे एटमॉस्फेयर, अ, और, अ, अम, हैबिटेबल जोन के अंदर ये अर्थ है, तो काफ़ी चांसेस हो सकते हैं कि वहाँ पे कोई Richa Ma'am कुछ स्टूडेंट्स को पढ़ा रही हूँ, है ना, पॉसिबिलिटी। चलिए, सो सुपर अर्थ, कभी बैठ कर के ना ध्यान से आसमान को देखने लगो और पता है अगर कितना वाइड स्प्रेड है ये यूनिवर्स, तो बहुत अजीब सी फीलिंग आने लगती है। <laughs> मुझे तो आती है, I don't know about you people, शायद मेरी एज पे आओगे तो आ जाएगी। So super earth, super earth which is 1.5 times larger than earth has been discovered by NASA and it is a new planet जो कि हैबिटेबल जोन के अंदर खोजा गया है। यानी, यानी वहाँ पे जो पानी है वो लिक्विड फॉर्म के अंदर ही है, ऐसा नहीं है कि हमारे जैसे जहाँ यहाँ पानी होता है ना उसी तरह का पानी वहाँ पे होने की पॉसिबिलिटी है, हैबिटेबल जोन है वो, क्योंकि वो जिस स्टार के आसपास है वो ना ज़्यादा पास है ना ज़्यादा दूर है। बहुत दूर होगा तो जम जाएगा प्लैनेट, बहुत पास होगा तो इतना तप, तपन होगी, हीट होगी कि पानी रह ही नहीं सकता। सो वो एक ऐसे डिस्टेंस पे है अपने स्टार्स के अराउंड जो वो घूम रहा है, एक रेड स्टार है, उससे इतनी दूरी पे है कि वो हैबिटेबल जोन में है, वहाँ पे पानी प्रॉपर लिक्विड फॉर्म में अवेलेबल है, इसलिए लाइफ की पॉसिबिलिटी भी बहुत स्ट्रांग है। नासा ने डिस्कवर किया है super earth with habitable zone.
और नासा के ट्रांजिशन एक्सोप्लैनेट सर्वे सैटेलाइट यानी TESS ने स्पॉट किया है इस सुपर अर्थ को। किसने स्पॉट किया है? TESS ने। 137 लाइट ईयर्स दूर है अर्थ से और एक स्मॉल रेडिश स्टार को के अराउंड ये घूम रहा है और हैबिटेबल जोन के अंदर घूम रहा है। लाइक आई टोल्ड यू, अगर ये स्टार है, ठीक है, जैसे हम सन के अराउंड घूम रहे हैं ना, ऐसे स्टार है, इसके अराउंड अगर ये सुपर अर्थ घूम रही है, बहुत पास होती तो बहुत गर्म हो जाती, कुछ पॉसिबल नहीं था, बहुत दूर होती तो फ्रीज हो जाती, कुछ पॉसिबल नहीं था। हैबिटेबल जोन में है, यानी यहाँ पे लाइफ पॉसिबल हो सकती है। ये जो एक्सोप्लैनेट ढूंढा गया है, एक्सोप्लैनेट यानी यानी कि हमारे आ, हमारे जो सोलर सिस्टम है उससे बाहर है ये, इसलिए एक्सोप्लैनेट। इसको TOI 715b नाम दिया गया है, करीब डेढ़ गुना अर्थ से ज़्यादा इसकी विड्थ है और यहाँ पे एक साल जो है वो 19 अर्थ डेज के बराबर है। ठीक है, जब हमारे 19 दिन होंगे तब इसका एक दिन होता है। साइंटिस्ट ने इसको हैबिटेबल जोन को गोल्डीलॉक जोन भी कह, कह रखा है। गोल्डीलॉक जोन का मतलब होता है ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा कोल्ड। गोल्डीलॉक की स्टोरी है ना कि चलो अभी नहीं सुनाऊंगी, क्लास का टाइम बहुत लंबा हो जाएगा। ओके चलो, यहाँ तक थी हमारी न्यूज़ और ख़त्म हो गया है आज के करंट अफेयर। अब क्लास सेशन, क्लास और सेशन खत्म नहीं हुआ, अब हम रिवीजन क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। जो भी आज हमने पढ़ा है फटाफट उसमें से मैं क्वेश्चंस करती हूँ, फिर हम कुछ प्रीवियस डेज के क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। रेडी हो जाइए आंसर करने के लिए। Which Indian state received the best state for the promotion of sport award at Sports Star Aces Award 2024? हाल ही में हमने देखे ना अभी Sports Star Aces Award 2024 दिए गए, उसमें best state for promotion of sport का अवार्ड किसको दिया गया? कौन सा स्टेट है? Tamil Nadu. Okay, next question for you people, get ready. Which institutions are collaborating to develop India's first indigenously designed 155 mm smart ammunition? कौन से दो इंस्टीट्यूशन हैं जो साथ आ रहे हैं या आ चुके हैं for India's first indigenously designed 155 mm smart ammunition? क्या आंसर है? IIT Madras and Munitions India Limited. अगला सवाल, which two Indian cities were among the 10 worst for traffic in TomTom Traffic Index 2023? TomTom Traffic Index 2023 में भारत के कौन से दो शहर वर्स्ट ट्रैफिक की टॉप 10 लिस्ट में शुमार हैं? आंसर क्या होगा? Bengaluru and Pune. So D will be the right answer. Consider the following names. Okay, Chaudhary Charan Singh, PV Narasimha Rao, M S Swaminathan, L K Advani. ठीक है जी। Who among the above will be honored with country's highest civilian honor, the Bharat Ratna, posthumously 2024? Posthumously इनमें से किनको दिया जाएगा भारत रत्न?
Chaudhary Charan Singh, हाँ जी posthumous. PV Narasimha Rao posthumous, M S Swaminathan posthumous, L K Advani नहीं नहीं जिंदा है अभी। So one two three, one two three answer C हो जाएगा। अच्छा, यहीं पे ना कल जब मैंने आपसे यूसीसी से रिलेटेड इसी तरह का क्वेश्चन पूछा था, तीन ऑप्शंस थे, तो वो मैंने जनरल यूनिफॉर्म सिविल कोड के कॉन्टेक्स्ट में क्वेश्चन पूछा था, उत्तराखंड से रिलेटेड यूसीसी का क्वेश्चन नहीं था वो। कई बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि मैम शेड्यूल्ड ट्राइब वाला जो ऑप्शन था वो तो सही होना चाहिए, नहीं होगा, क्योंकि यूनिफॉर्म सिविल कोड जो general directive principle of state policy के अंदर मेंशन है उसमें शेड्यूल्ड ट्राइब को अलग से ट्रीट करने की बात नहीं की गई है ना, ठीक है। तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा करो। चलो अब हम कुछ प्रीवियस डेज के क्वेश्चन ले लेते हैं। Who has recently been appointed as the new prime minister of Kazakhstan? Kazakhstan के नए प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? याद करवाया था, कुछ टेक्निक दी थी, कागज की ओला बनाई थी। So Olzhas Bektenov. Where is the seventh Indian Ocean Conference taking place? Seventh Indian Ocean Conference, जिसमें हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर भी एड्रेस देने वाले थे, कहाँ कहाँ हो रही है? पर्थ, ऑस्ट्रेलिया के अंदर। Okay, which Indian states assembly recently became the first in independent India to pass uniform civil code? अब तो ये आपको बिल्कुल आता होगा, है ना। सो इंडिपेंडेंट इंडिया में पहली स्टेट असेंबली जिसने यूनिफॉर्म सिविल कोड पास किया है, कौन से स्टेट की है? आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। इंडिपेंडेंस से पहले का सिविल कोड गोवा फॉलो कर रहा है पोर्टुगीज के टाइम का। Okay, how many kilometres of Indo Myanmar border is India constructing? How on how many kilometers of Indo-Myanmar border is India constructing an impenetrable fence along? Okay, so India Myanmar का जो बॉर्डर है उसके कितने किलोमीटर्स पे इंडिया एक फेंस बना रहा है पूरे बॉर्डर पे? कितना है पूरा बॉर्डर इंडिया म्यांमार का? आंसर होगा 1643 किलोमीटर्स, राइट। और फ्री मूवमेंट रेजीम जो है अब बंद कर दी जाएगी, राइट। चलो, और ये है आपका Question of the Day जिसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे और फिर हम इसको मंडे को डिस्कस करेंगे। वापस बता दूं जो बच्चे सेशन में अब जुड़ रहे हैं कि आज सैटरडे का सेशन हो चुका है डेली सीए का, कल वीकली का डे है, संडे 12 बजे वीकली सेशन आएगा आपका, रिवीजन आप सब देखोगे ताकि पूरा हफ्ता आपका रिवाइज हो जाए, उसको पैक करके साइड में रख दो। अब हम डेली सीए में मंडे को मिलेंगे और हम संडे और मंडे दोनों दिन के Current Affairs मंडे को 12 बजे कंप्लीट करेंगे, ठीक है। चलिए, सो आपका क्वेश्चन है what is the mascot of Khelo India University Games 2023? जल्दी से कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिएगा। PDF की जानकारी दे दिया, रियली होप सब कुछ समझ में आ गया होगा। Have a happy weekend everybody, take care, bye bye.